विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यू जी सी ने देश के सभी विश्वविद्यालयों को पत्र भेजकर निर्धारित समय पर नए सत्र की शुरुआत करने का आदेश दे दिया है। इसमें साफ तौर पर कह दिया गया है कि नामांकन की प्रक्रिया पूरी कर अगस्त के पहले हफ्ते में कक्षाएं शुरू कर दी जाए। अगर समय पर सत्र शुरू नहीं हुआ तो फिर सभी विश्वविद्यालयों को दिए जाने वाले फंड पर रोक लगा दी जाएगी। बता दें, शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक एक्शन मोड पर हैं। कभी वो प्राचार्यों के वेतन पर रोक लगा देते हैं तो कभी स्कूलों में भी और भी ज़्यादा कड़ाई बरतते हैं, तो कभी शिक्षकों के छुट्टियों को रद्द कर दिया जाता है। ऐसे में अब आपको बता दें कि अब साफ तौर पर कह दिया गया है कि अगर निर्धारित समय पर विश्वविद्यालयों में सत्र की शुरुआत नहीं हुई तो फिर फंड नहीं मिलेगा। इसी के साथ आपको बता दें कि विश्वविद्यालयों को पूर्व में दी गई राशि का उपयोगिता प्रमाण पत्र भी देना है। इसके पहले भी कई विश्वविद्यालयों ने उपयोगिता प्रमाण पत्र नहीं दिया था, जिनका फंड रोका गया है। इनमें बिहार के कई विश्वविद्यालय शामिल हैं। यू जी सी ने कहा है कि हर हाल में स्नातक पहले वर्ष की कक्षाएं अगस्त से शुरू कर दी जाए। इससे पहले सभी विश्वविद्यालय और उच्च शिक्षण संस्थानों में प्रवेश से जुड़ी प्रक्रिया को पूरा करने का सुझाव दिया गया है। इधर तमाम केंद्रीय विश्वविद्यालयों में नामांकन के लिए सी यू ई टी पंद्रह से इकतीस मई तक है। हालांकि इस परीक्षा के लिए दस लाख से अधिक छात्रों ने आवेदन किया है। पिछली बार सी यू ई टी में दाखिला विलंब से हुआ था। यू जी सी ने इसके साथ ही नियमों का हवाला देते हुए विश्वविद्यालयों से जल्द एकेडमिक कैलेंडर भी जारी करने को कह दिया है, ताकि समय से संस्थान और उससे संबंधित कॉलेजों को शैक्षणिक गुणवत्ता जो है वो सुधर जाए। इधर आपको बता दें कि पंद्रह अप्रैल तक एकेडमिक कैलेंडर जारी करने का आयोग ने निर्देश दिया हुआ है। बिहार के कई विश्वविद्यालयों ने एकेडमिक कैलेंडर जारी किया है तो वहीं कई ने अभी तक जारी नहीं किया है। ज़्यादातर में स्नातकोत्तर का सत्र विलंब से चल रहा है। जयप्रकाश विश्वविद्यालय छपरा में पी जी का सत्र दो साल तो स्नातक का छः महीने विलंब पर है। वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय की बात करें तो वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय आरा में पी जी का सत्र छः महीना विलंब है। मगध विश्वविद्यालय में कुछ कोर्सों की परीक्षा नहीं हो सकी है। बी एन मंडल का सत्र भी छः महीना लेट है। मौलाना मजहरुल हक विश्वविद्यालय का सत्र भी लेट है। इधर पटना विश्वविद्यालय ने स्नातक में आवेदन की प्रक्रिया शुरू की है। पाटलिपुत्रा विश्वविद्यालय में ये प्रक्रिया मई से शुरू हो जाएगी। Bureau report, news P R live, Patna.